हर्याना मुख्यमंत्री मनोहरलाल की उपिध्यक्षयता में हुए क्याबिनेट बैठक में कई मैध्पुन फैसले लिये गए हर्याना मंत्री परिश्रद्वारा हर्याना मौल और सेवापकर अधिनियम 2017 के तहट जारी की जाने वाली अधिसूचनाव और न्यमोक तथा इससे संबंधित मामलों को अनुमोधन के संबंद में अपनी शक्तिया मुख्यमंत्री को सोपने का निरुने लिया है मंत्री परिश्रद्वारा हर्याना मौल और सेवाकर अधिनियम 2017 के प्रावध्धानों के कण्याव वैन तथा तदनु सार हर्याना मौल और सेवाकर अधिनियम 2017 के तहट सरकार के पास निहित शक्तियों के प्रयोग में सरकार द्वारा जारी की जाने वाले अवशक अधिसूचनाई संशोदनों को अधिसूचित करने के उदेश से GST परिशत की सिफारिशों पर बनाये जाने वाले मौसूदा नियमों को मंजूरी देने और संशोदित करने तथा इससे संबंदित अन्ने सभी मामलों के लिए अपनी शक्तियों का प्रयोग करने के लिए भी मुख्यमंत्री को अधिक्रत किया गया इसके अलावा जिला जीन्द की तहसील नर्वाना के गाउं घंगोरी को जिला कैथल की तहसील कैथल में शामिल करने से संबंदित रासव एफ आपदा प्रबंदन विभाद के एक प्रस्ताव की सुईकृती प्रदान की गई आज बहुत सारे महतोपूरण निर्णे कैबनेट ने लिए हैं उनकी महता के हिसाब से ही कुछ निर्णों की चर्चा मैं आप से कर रहा हूं पहला निर्णे खिलाडियों को लेकर है पहले जो टीम के खिलाडी से यहनी इसमें टीम होती थी दो खिलाडी ग्यारा खिलाडी तो उसका जो कैस अवाड इंडिज्वल को मिलता था उतना उसको नहीं मिलता था अब यह तै कर दिया है जो एक इंडिज्वल को कैस अवाड मिलता है टीम के भी प्रतक्स तस्यको उतना ही कैस अवाड मिलेगा इसी तरह से एक निर्णे था कि एक ही साल में अगर दो गेम हो जाते हैं अलो ओलम्पिक भी हो गया और कॉमन वेल्थ भी हो गया तो दूसरे गेम का जो ज़्यादा वाला है वो पूरा मिलता था और दूसरे गेम का पूरा नहीं देते थे अब यह तै कर दिया कि एक ही साल में अगर दो गेम होते हैं तो भी पूरा पूरा अवार्ड दिया जाएगा एक ही साल में होने से जो पहले दिरने कम करने का था वो दिरने अब नहीं है उसको पूरा पूरा जो पुरुसकार उसका बनता है जिस भी मेडल को खिलाडी लेके आता है वो पूरा पुरुसकार मिलेगा तीसरा जूनियर और सब जूनियर इनको पहले जो सीनियर खिलाडी को जो अवाड मिलता था उसका लगबग 10 से 30% तक मतलब रासी तेकर रखी थी कि इस पे इतने लाख देंगे इस पे इतने लाख देंगे जो रासी 10 से 30% बनती थी और सब जूनियर पर 3 से 15% बनती थी कुल रकम में था वो उसको अब बतल के 75 और 50% कर दिया गया है इसका मतलब यह है कि मालो 6 क्रोड ओलम्पिक वाले को मिलना था तो अभी अगर उसमें जूनियर है तो साड़े 4 करोड मिलेगा और सब जूनियर है तो 3 करोड मिलेगा अब परसंटेज में आ गया 75 और 50 परसंट हो गया पहले यह परसंटेज काफी कम ते किया गया था जो 10 से 30 परसंट जूनियर के लिए था और 3 से 15 परसंट अलग लग एक मुस्तरक में रखी हुई थी 10 लाख देंगे 15 लाख देंगे 20 लाख देंगे तो वो रासी ऐसे बनती थी अलग लग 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 गेम में लेकिन अब यह तैय कर दिया गया है कि 75 परसंट और 50 परसंट जूनियर को 75 और सब जूनियर को 50 परसंट मिलेगा 50 परसंट जूनियर को और 50 परसंट सब जूनियर को तीसरा यह है कि जिन गेम्स में सब जूनियर नहीं होते यूथ और कैड़िट होते हैं तो उनको भी उसी परकार से मान कर जूनियर और सब जूनियर मान कर अवाड दिये जाएंगे लेकिन उनी में जिस में junior और सब junior नहीं होते हैं. पहले ये तेह किया था कि जो खिलाडी हर्याना की तرف से खेलेगा, उसी को पुरुसकर्थ करेंगे, लेकिन अब ये तेह किया है कि हर्याना का कोई भी खिलाडी, छे रेल्वे से खेल रहा हो, छे सेना से खेल रहा हो, मतलब हमारी तरफ से नहीं खेलाओ हरियाना का है तो उसको भी पुरुसकार देंगे प्राइवेट श्क्यूरिटी एजनसीज खास करके जो कैस लाती ले जाती हैं उनके लिए भी कुछ नियम जो है वो बनाए गए हैं उनको भी आज जो है जो है वो कैबनेट ने स्विकार किया है कि किस तरह से सुरक्षा रखी जाए उसके कुछ ऐसे मांदन तै किये गए हैं यह आज का एक मुख्य एजेंडेज में था एक जज्जर में और फरिदाबाद में पोरो सैनिकों के लिए फ्लेट्स आवास ये फ्लेट्स जो हाउसिंग बोर्ड बनाने का उन्होंने निरिने किया है जजर के सेक्टर छे में और फरिदाबाद के सेक्टर चपपन और चपपन एवें उसके लिए हाउसिंग बोर्ड के लौन लेने की एक स्वी करती 34 क्रोड रुपे की वो जो है ये फ्लेट्स बनाने की अनुमती और 34 क्रोड के लौन लेने की अनुमती आज के अवनिट में हाउसिंग बोर्ड को दी है एक दनोरी गाओं जो है तैसिल नर्वाना से डिस्टिक जीन से तैसिल कैथल और डिस्टिक कैथल में वो शिफ्ट किया गया है दनोरी गाओं पहले जीन जिले में था नर्वाना तैसिल में था वहाँ से उसकी डिस्टिंस ज्यादा थी गाओं के लोगों की बार-बार मांग आ रही थी कि वो वहाँ डिस्टिक हेड़ क्वाटर से 70 किलोमीटर पड़ता था और कैथल से 23 तो उनकी मांग पर उसको यहाँ सिफ्ट कर दिया गया है कैथल जिले में कैथल उसमें इसी तरह से हरियाना उद्यम प्रोशान एक संसोधन विदेख स्विकार किया है और इसमें मोजूदा जो है उद्यमों को सामिल करने का विशे इसमें लेकर आये हैं कि जिसे जो व्यवसाय आसान करने के रास्ते पर जैसे हरियाना बढ़ रहा है एजी डूइंग बिजनिस के रास्ते पर और भेतरी के रास्ते पर जा सके तो इसका एक जो है आज कैबिनेट ने इसको की अनुमति दी है एक कई सारे डिपार्टमेंट्स की जो है वो जो रूल्स एमेंट्मेंट्स जो है वो आज स्विकार किये हैं उसमें गोसेवायोग भी है उसमें टेक्निकल एजुकेशन डिपार्टमेंट भी है गुरूप बी ओफिशर्ज इन्फरमेशन टेकलोजी इलेक्ट्रोनिक्स और कम्मिकेशन गुरूप बी इसके सर्विस रूल गुरूप एक भी है इसके इन्फरमेशन टेक्नोलोजी इलेक्ट्रोनिक्स and कम्मिकेशन गुरूप एक रूल्स भी इए टेक्निकल एजुक्सटिशन डिपार्टमेंट के जैसे मैंने पहले बी के कहा तो ए गुरूप एके भी है इसमें जो आज स्विकार किये हैं और कुछ करमचारियों की जो जो है जो सर्विस एक विंसम रहती है वो है हमारे सफाई करमचारी जो अभी तक प्राइवेट एजन्सीज के करमचारी थे सहरों में नगर ये वस्थाओं में वो अब नगर पालिका नगर परिसत के पेरोल पर होंगे इसमें सीवर मेन भी है इसमें सफाई करमचारी भी है और इसमें फाइर मेन और फाइर ड्रायवर भी है साथ हजार एकसो तीन करमचारियों को इस प्रकार से अब प्राइवेट कंपनी से ठेकेदार से अब वो नगर पालिका नगर निगम नगर परिस्वत के पेरूल पर आ जाएंगे अर्बंद में जो भी है वो साथ हजार एकसो तीन इनकी संख्या है तो एक बड़ा डिसीजन जो है आज कैबनेट ने यह लिया है एक नारायनगड मिल का एक पेमेंट का इश्यू अटका हुआ था और किसानों को गन्ने की जो है वो भुगतान नहीं हो रहा था तो वो भी किसानों को गन्ने का भुगतान करने के लिए साट करोड रुपे का आज कैबनेट में प्रोविजन किया है जो किसानों का भुगतान पूरा नारायनगड मिल का हो जाए एक बड़ा दिर्णे है एक है मिल्क सेस वो जितने भी डेरी प्लांटे है उनके लगा रहे थे और उसमें चकरवर्दी ब्याज लगता था उसमें अब एक मुस्ट छूट दी गई है कि साधान ब्याज लेंगे और जो 50% रासी जमा करा देगा अपने मूल की और साधान ब्याज की उसको ये छूट दे देंगे और बाकी 6 मिने में 50% जो पुराना एक अमबार लग गया था बार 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 लगबार तेरा सो क्रोड पर पहुंच गया था उसको जो है ठीक करने के लिए ये किया गया है और अब ये रासी जो है ये 12% इंटरस्टेट कर दिया गया है इसमें और जो है 50% जो जो हमां करा देगा इसको जो है ये इस योजना का लाब मिल जाएगा और 6 मिने में बाकी का 50% है इस कमिट्मेंट के साथ जो जो इसमें जो चक्रवर्दी इंटरस्ट का तरीका था वो माफ हो गया अब सिंपल इंटरस्ट रहेगा बारा परसेंट का एक सेंटर फॉर प्लांट बायो टेक्नलो जी ये जो है चरण सिंग विश्वी तरले को दिया गया है उनके केंपस में था लेकिन बारे सरकार के और राज्य सरकार के उससे बना हुआ था अब ये उनको ट्रांसफर किया जा रहा है कि ये अब इनिश्टी चलाएगी ये आज का दिरने है प्लांट बायो टेक्नलोजी हिसार चोदरी चरण सिंग कर सी विश्वी तरले को पहले साइंस एंट टेक्नलोजी डिपार्टमेंट देखता था अब ये जो है विश्वी तरले चलाएगा जो बना था वो भारत सरकार के और राज्य सरकार के हिस्सेधारी से बना था ताज़ा अपडेट्स के लिए अर्थपरकास ट्रीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें